Pakhi और सई में से Vinayak किसको चुनेगा, ये सबसे बड़ा सवाल था, लेकिन अब इस सवाल का जवाब भी आ गया है। जी हाँ दोस्तों, स्टार प्लस के मोस्ट पॉपुलर सीरियल Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein के आने वाले ट्रैक में बहुत बड़ा धमाका होने वाला है, जिसमें अब आपको ये देखने को मिलेगा कि एक तरफ जहां सई थी तो दूसरी तरफ Pakhi थी। अब सवाल ये था कि Vinayak किसको एक्सेप्ट करेगा, क्या Vinayak Sai को अपनी एज अ मदर एक्सेप्ट करेगा? तो आपको बता दें, जी नहीं। हाँ बिल्कुल आपने सही सुना कि Vinayak जो है Sai को नहीं बल्कि Pakhi को ही चुनेगा, और तो और Sai से वो बहुत ज़्यादा नफरत करने लगेगा। चलिए बताते हैं सीरियल के आने वाले ट्रैक में और क्या-क्या होने वाला है। वेल दोस्तों, पहले तो आप ये देखेंगे किस तरह से Sai जो है Vinayak को सारा सच बता देती है, और जैसे ही Vinayak को सारा सच पता चलता है वो Sai की ओर देख रहा होता है। अब वैसे वहां पर Pakhi जो है वो भी आ जाती है और Pakhi भी बहुत ज्यादा घबरा जाती है। Pakhi Vinayak को अपने पास बुला लेती है और अपने सीने से लगा देती है, लेकिन तभी आप देखेंगे किस तरह जब Pakhi Virat सबके सब Vinayak को सारी सच्चाई बता देते हैं तो Vinayak का सबसे बड़ा डिसीजन ये होने वाला है कि वो Pakhi को चुनेगा। साथ ही Sai को धक्का मारकर बोल देता है कि आप मेरी असली मम्मा नहीं हो, मेरी मम्मा सिर्फ और सिर्फ Pakhi मम्मा है। अब जब ये सारा सीन होगा तो चलिए बताते हैं और क्या-क्या होने वाला है। वेल जिस तरह से आप देखेंगे हवाएं चल रही है, ऐसा लग रहा है कि तूफान आने वाला है, लेकिन वो तूफान Sai की जिंदगी में आएगा ये किसी को नहीं पता था। बस एक Vinayak ही लास्ट उम्मीद बचा था जिससे सबको ये लगता था कि Sai की जिंदगी संवर सकती है, लेकिन अब तो Vinayak यानी कि Sai के खुद के बेटे ने भी उसे धोखा दे दिया है। अब इसमें Vinayak की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि जिस तरह से Vinayak को Pakhi ने हमेशा रखा है, कुछ भी कह लीजिए Pakhi Vinayak को प्यार तो बहुत करती है और शायद इसी प्यार के चलते आज Vinayak ने इतना बड़ा फैसला ले लिया है और Sai को अपनी माँ कहने से इनकार कर दिया है। हालांकि Vinayak Sai से बहुत अटैच था, लेकिन अब तो Vinayak शायद Sai से बात भी नहीं करेगा, क्योंकि जिस तरह से वो Sai के साथ बिहेव करने वाला है ये देखकर तो विराट भी बहुत ज्यादा हैरान हो जाएगा, क्योंकि जिस तरह से विराट देख रहा है, विराट जो है वो भी Vinayak पर चिल्लाता है। Sai को आप देख सकते हैं किस तरह से Sai जो है अपने हाथों को फैलाकर रखती है ताकि Vinayak आए और उसके गले लग जाए। फिर आप ये भी देखेंगे कि Vinayak उसकी ओर जाने लगता है, लेकिन जैसे ही Vinayak उसकी ओर जाता है तो सबके सब एक ओर जहां हैरान होते हैं तो Sai खुश हो रही होती है, लेकिन जैसे ही Vinayak Sai के करीब जाता है वो Sai को धक्का दे देता है। इस बात पर विराट जो है वो भी Vinayak को डांटने लगता है, लेकिन बाद में Vinayak चिल्ला के बोलता है आप मेरी असली मम्मा नहीं हो, मेरी असली मम्मा Pakhi है। अब भाई Pakhi तो बहुत खुश होने वाली है, क्योंकि जिस बात का डर Pakhi को था वो डर साबित ही नहीं हुआ। जी हाँ, Pakhi को Vinayak ने चुन लिया है। अब Pakhi को क्या चाहिए? वेल सीरियल के आने वाले ट्रैक को लेके आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। टीवी बॉलीवुड से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से इसे भी फॉलो कर लें।